HTML में सारणियाँ। सारणी का उपयोग आंकड़ों को पंक्तियों व कॉलम के रूप में दिखाने में किया जाता है। सारणियों के माध्यम से आंकड़ों को दो तरीके से दर्शाया जा सकता है। एक है जब सारणी वेब पेज पर दिखाई देती है और दूसरा है जब सारणी वेब पेज पर दिखाई नहीं देती है। सारणी टैग। इस टैग का उपयोग वेब पेज में एक सारणी अंतःस्थापित करने के लिए किया जाता है। यह एक कंटेनर टैग है। प्रोग्राम को सुचारू रूप से चलाने के लिए इस टैग के समापन की आवश्यकता होती है। सारणी टैग की विशेषताएँ। सारणी टैग की बहुत सी विशेषताएँ हैं। कैप्शन शीर्षक। इस टैग का उपयोग सारणी को एक कैप्शन शीर्षक देने के लिए किया जाता है। बॉर्डर। इस टैग का उपयोग सारणी के चारों ओर एक बॉर्डर अंतःस्थापित करने के लिए किया जाता है। बीजी कलर। इस विशेषता का उपयोग सारणी के बैकग्राउंड को रंग प्रदान करने के लिए किया जाता है। चौड़ाई। यह विशेषता वेब पेज पर सारणी की चौड़ाई को परिभाषित करने में सहायता करती है। लंबाई। यह विशेषता वेब पेज पर सारणी की लंबाई को परिभाषित करने में सहायता करती है। बैकग्राउंड। इस टैग का उपयोग सारणी के लिए एक बैकग्राउंड छवि को विनिर्दिष्ट करने के लिए किया जाता है। सेल पैडिंग। सारणी टैग की यह विशेषता बताती है कि सेल की मदों और सेल की दीवारों के बीच कितना खाली स्थान है। सेल स्पेसिंग। यह विशेषता दो संगत सेलों के बीच की दूरी बताती है।